देहात में हमारा कहावत है जो जल में मछली ना नौ नौ कुटिया बखरा। जो जल में मछली रहेगा तब ना Jitanram Manjhi जी चाहे अन्य लोग पखरा लेंगे जी। आरक्षण के मतलब हमको कोई खैरात नहीं है, आरक्षण का मतलब हमको प्रेजेंटेशन है, हमारा लोग हर जगह दिखाई दे। सुप्रीम कोर्ट ने जो निर्णय लिया है वह निर्णय निश्चित रूप से पूरे देश के अंदर इस निर्णय से दलित समाज में मर्माहत है। मांझी जी कह रहे हैं, लेकिन मांझी जी को हम ये सवाल करते हैं, मांझी जी से मुझे करना नहीं है, लेकिन आज बताइए पूरे बिहार में नौ कमिश्नरी है, कई कमिश्नर एससी समाज से है, विभाग में चीफ सेक्रेटरी कितने एससी समाज से हैं, बिहार के अंदर कितने एससी समाज के आईएएस आईपीएस है।
भी छुआछूत है, मंदिर जाते हैं आप तो मंदिर को धोया जाता है, ये चिराग पासवान कह रहे हैं अभी भी घोरी पे बैठने नहीं दिया जाता है, मांझी कह रहे हैं अब ऐसा कुछ नहीं है।
निश्चित रूप से ये घटना तो मांझी जी के साथ भी सच हुआ था, बहुत न्यूज में चला था। अगर मांझी जी कह रहे हैं उन्हीं का बयान चला था, मांझी जी का ही बयान था कि उनके साथ घटना हुआ था। मैं पुनः सुप्रीम कोर्ट से भी मैं निवेदन करता हूं और पुनर्विचार याचिका जो लाए इसमें तो उनको विचार करना चाहिए, ताकि 2018 के घटना जो है जिस पर आग सुलगना पूरे बिहार और देश के अंदर शुरू हो गया है, दलित समाज को यह लगना शुरू हो गया है जो हमको बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने जो अधिकार दिया था उसके साथ ये सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के कारण हमारे साथ एक दलित को कमजोर किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट में पुनर्विचार याचिका करने का अधिकार सबों का है, चाहे तेजस्वी यादव जी हो
हम्म, हाँ।
चाहे जो नेता हो। अगर वास्तव में देश के बिहार के दलितों के आप हितैषी है तो हर चीज आप प्रधानमंत्री या भाजपा के माथा पर फोड़ना चाहते हैं।
SC/ST आरक्षण के अंदर आरक्षण को लेकर के देखिए बवाल सा मचा हुआ है। एक तरफ चिराग पासवान सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लेकर के नाराजगी व्यक्त कर रहे हैं, तो वहीं Jitanram Manjhi उसका सपोर्ट कर रहे हैं, यानी दो केंद्रीय मंत्री आपस में ही भिड़ गए। अब इसी बात करने के लिए हमारे साथ SC/ST की जो मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष हैं lakhendrapaswan, जो BJP से विधायक हैं, उनसे बातचीत करेंगे इस मामले को लेकर के क्या कुछ कहते हैं, जिस तरीका से दो मंत्री आपस में भिड़ गए हैं उसको लेकर के, जिस तरीका से भिड़ गए हैं उसको लेकर के क्या कहेंगे। Jitanram Manjhi जो है वो कह रहे हैं सही है, एक ही लोग मजा लेगा, दूसरा लोग क्या वो सजा काटते रहेगा।
देखिए, विषय दो मंत्री का घिरने का नहीं है। देहात में हमारा कहावत है जो जल में मछली ना नौ नौ कुटिया बखरा। जो जल में मछली रहेगा तब ना Jitanram Manjhi जी चाहे अन्य लोग पखरा लेंगे जी।
लेकिन इस सबसे उठ के एक अलग बात है, जो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान में जो आरक्षण का प्रावधान किया था, उसका यह उद्देश्य नहीं था कि आरक्षण के मतलब हमको कोई खैरात नहीं है, आरक्षण का मतलब हमको प्रेजेंटेशन है, हमारा लोग हर जगह दिखाई दे, ये प्रेजेंटेशन है। जब मेरा लोग हर जगह दिखाई देगा तभी तो समाज की अंतिम पंक्ति बैठा हुआ लोग को विकास की बात करेगा। तो संविधान में आरक्षण का मतलब यह था, यह है। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट ने जो निर्णय लिया है, वह निर्णय निश्चित रूप से पूरे देश के अंदर इस निर्णय से दलित समाज में मर्माहत है, एससी और एसटी समाज के लोगों में मर्माहट है, और मर्माहट है उसका एक सामने एक आग के तरह धुआं फैलना शुरू हो गया है। जिस प्रकार 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय लाया, लाया था, जो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का अत्याचार अधिनियम के ऊपर जो निर्णय लिया था सुप्रीम कोर्ट ने, और एक आग के तरह जो फैला था पूरे देश के अंदर, तो महामहिम सुप्रीम कोर्ट से हम सुप्रीम कोर्ट के फैसला पर या सुप्रीम कोर्ट के निर्णय पर जनहित में निर्णय होनी चाहिए। अभी जो जिस प्रकार आरक्षण जो हमको दिया गया था, अब तो आरक्षण सभी समाज के लोगों को है। देश के अंदर, चाहे अपने बिहार के अंदर आरक्षण से कौन बचा हुआ है? अब तो कोई नहीं कह सकता है कि हमको आरक्षण नहीं है, सभी समाज के लोग को आरक्षण मिल गया है। लेकिन आरक्षण के अंदर आरक्षण लाने का उद्देश्य है जो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने जो दलित समाज अनुसूचित जाति समाज को अंतिम पंक्ति में बैठा हुआ लोग को विकास की बात की थी, वो दलित समाज बट जाएगा, इससे दलित समाज टूट जाएगा, इससे ये दलित समाज को कमजोर करने में और खंडित खंडित विभाजन करने का एक बहुत बड़ा साजिश है। और दलित समाज के लोग जिस प्रकार से एक बिहार में भी एक निर्णय आया दलितों में महादलित, उसमें भी हम लोग दलित समाज के लोग बट गए थे, आज भी बटे हुए हैं। बाद में सरकार ने, एनडीए के सरकार ने पुनः निर्णय लिया और जो दलित और महादलित दोनों समाज के जो विकास के कार्य है दोनों के समान अनुपात में किया। लेकिन ये भी अच्छा नहीं है। और जो निर्णय सुप्रीम कोर्ट ने अभी लिया है वह देश स्तर पर दलितों को बांटने और खंड खंड में विभक्त करने का एक साजिश कहीं से है।
लेकिन मांझी जी तो कह रहे हैं कि सपोर्ट कर रहे हैं, कह रहे हैं बेहतर है, अच्छा है, एक ही लोग काहे फायदा उठाए, दूसरे लोग को भी मौका तो मिलना चाहिए ना।
मांझी जी एनडीए के नेता हैं, मांझी जी दलित समाज के नेता हैं, मांझी जी को सबों को विषय पर जाना चाहिए था।
हम्म।
मांझी जी यदि बोल रहे हैं तो मांझी जी यदि अपने मंत्री हैं, उनके पुत्र भी मंत्री हैं और और लोगों को भी मौका मिलना चाहिए। सही कह रहे हैं मांझी जी भी। तो मांझी जी कह रहे हैं, लेकिन मांझी जी को हम ये सवाल करते हैं, मांझी जी से मुझे करना नहीं है, लेकिन आज बताइए पूरे बिहार में नौ कमिश्नरी है, कई कमिश्नर एससी समाज से है? विभाग में चीफ सेक्रेटरी कितने एससी समाज से हैं? बिहार के अंदर कितने एससी समाज के आईएएस आईपीएस है? जुडिशियरी में कितने एससी समाज के हैं? एससी समाज के कितने लॉयर है? कितने एससी समाज के वीसी है पूरे बिहार के अंदर? कहीं नहीं है, नगण्य है। और आरक्षण का मतलब है समान अनुपात में लाना।
आपको लगता है कि अभी भी छुआछूत है? मंदिर जाते हैं आप तो मंदिर को धोया जाता है, ये चिराग पासवान कह रहे हैं अभी भी घोड़ी पे बैठने नहीं दिया जाता है, मांझी कह रहे हैं अब ऐसा कुछ नहीं है।
निश्चित रूप से ये घटना तो मांझी जी के साथ भी सच हुआ था, बहुत न्यूज में चला था। अगर मांझी जी कह रहे हैं, उन्हीं का बयान चला था, मांझी जी का ही बयान था कि उनके साथ घटना हुआ था। लेकिन जितना था वह कम हुआ है, लेकिन अभी भी हम समान अनुपात में नहीं आए हैं। आज भी न कहीं न कहीं न कहीं ठीक है, हम बराबरी के हो गए हैं, हमारे समाज के ही कुछ लोग जो है साफ सुथरा है तो उनको वह तरजीह दी जा रही है, लेकिन मास लेवल पर जो हम दलित समाज के लोग हैं वो आज भी वही है जहां वर्षों से पहले खड़ा था वो, आज भी उसके साथ उसी स्थिति में है। समानता का व्यवहार आज भी उसके साथ नहीं हो रहा है। और आरक्षण का मतलब है जब तक समानता का अधिकार नहीं मिल जाए तब तक कोई आरक्षण के अंदर आरक्षण नहीं ला सकता है, आरक्षण में भेदभाव नहीं कर सकता है, छेड़खानी नहीं कर सकता है। इसलिए हम सुप्रीम कोर्ट के निर्णय जो आया है उस सुप्रीम कोर्ट के निर्णय पर पुनर्विचार याचिका निश्चित रूप से दायर होना चाहिए। और सुप्रीम कोर्ट के भी जिस प्रकार 1975 में एक निर्णय आया था, 1975 में जो वहाँ जो न्यायाधीश थे कृष्णा कृष्णा क्या नाम था उनका, कृष्णा कृष्णा जी कोई थे उस समय सुप्रीम जस्टिस थे, उन्होंने लिखा है, अपने निर्णय में लिखा है, कृष्णा अय्यर, उन्होंने लिखा कृष्णा अय्यर जी ने, जो सुप्रीम कोर्ट यदि कोई निर्णय लेती है, कोई प्रस्ताव लेती है, कोई अध्यादेश लाती है, तो उसमें यदि कोई चूक होता है, कोई भावनात्मक ठेस पहुंचता है, या किसी मास लेवल पर कहीं पर किसी को के साथ जो है अन्याय होने की बात होती है, तो सुप्रीम कोर्ट पुनः उस पर विचार ला सकता है, पुनर्विचार याचिका उस पर लाया जा सकता है, तो उस पर सुप्रीम कोर्ट का संज्ञान लेना चाहिए। वो अब स्वयं उस समय के जज 1975 के जज ने किया है। और धारा एक सौ सैंतीस के अंतर्गत यह प्रावधान भी है संविधान में, धारा एक सौ सैंतीस के अंतर्गत जब कोई निर्णय सुप्रीम कोर्ट लाती है और उस निर्णय पर पुनर्विचार याचिका दायर होता है तो सुप्रीम कोर्ट पर पुनः अपना विचार को बदलने, बदला जाता है। यह धारा एक सौ सैंतीस बताती है। बाबा साहब अंबेडकर जी ने संविधान में ऐसा प्रावधान किया है। तो ये जो मामला है, यह 2018 के जो स्थिति पूरे बिहार और देश के अंदर आया था, आग सुलगना शुरू हो गया था और एक क्रांति के रूप धारण कर लिया था, एक आंदोलन का पूरे देश में हो गया था, कई घटना घट गई थी। तो मैं पुनः सुप्रीम कोर्ट से भी मैं निवेदन करता हूं और पुनर्विचार याचिका जो लाए इसमें तो उनको विचार करना चाहिए ताकि 2018 के घटना जो है, जिस पर आग सुलगना पूरे बिहार और देश के अंदर शुरू हो गया है, दलित समाज को यह लगना शुरू हो गया है जो हमको बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने जो अधिकार दिया था उसके साथ ये सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के कारण हमारे साथ एक दलित को कमजोर किया जा रहा है और दलित को बांटना शुरू हो जाएगा, हम पार्ट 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 में हो जाएंगे। तो दलित समाज के लोग, अनुसूचित जाति समाज के लोग ने एक आग बनकर गुब्बारा बनना शुरू हो गया है, वो गुब्बारा बरास्ट नहीं कर जाए और इसका एक विकराल रूप पूरे देश और बिहार के अंदर धारण कर दे, इसलिए पुनर्विचार याचिका इस पर दायर होनी चाहिए। और सुप्रीम
पुनर्विचार याचिका की बात कर रहे हैं, लेकिन तेजस्वी यादव चिराग पासवान के साथ हैं, कह रहे हैं कि जब ऐसी बात है तो देश के प्रधानमंत्री अध्यादेश ला करके कोई कानून क्यों नहीं बना देते हैं जो सुप्रीम कोर्ट में इस तरह की बात है, अभी भी छुआछूत तो है ही।
देखिए, देश के माननीय प्रधानमंत्री जी ने 2018 में भी सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय आया था, अनुसूचित जाति अत्याचार अधिनियम को कमजोर करने की बारी आई थी, तो उस समय भी अध्यादेश लाया गया था और सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को चेंज किया गया था। लेकिन हर ये तो सुप्रीम कोर्ट में पुनर्विचार याचिका करने का अधिकार सबों का है, चाहे तेजस्वी यादव जी हो,
हम्म, हाँ,
चाहे जो नेता हो। अगर वास्तव में देश के, बिहार के दलितों के आप हितैषी है तो हर चीज आप प्रधानमंत्री या भाजपा के माथा पर फोड़ना चाहते हैं। भाजपा ने तो कर कर दिखा दिया।
हम्म,
और देश के अंदर अंबेडकर जी के बाद दलित समाज के लिए सबसे बड़ा कोई सुचिंतक है तो देश के सबसे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी है, जिसने दलित के बेटा को राष्ट्रपति से लेकर राज्यपाल तक बनाता है। मुझे उस पर राजनीति नहीं करना है, मुझे यह कहना है जो पूरे मास लेवल पर दलितों के साथ उसके अधिकारों का हकमारी नहीं हो, और अभी हमारी स्थिति बराबरी का नहीं है। आप, हम पत्रकारिता के क्षेत्र में ही कितने परसेंट दलित समाज के लोग हैं, जुडिशियरी के क्षेत्र में कितने परसेंट दलित समाज के लोग हैं, आईएएस आईपीएस कितने दलित समाज के लोग हैं, बिहार में चीफ सेक्रेटरी रैंक पर कितने कोई कई गो दलित समाज के लोग हैं, कितने आईएएस आईपीएस है। तो अभी हमारी स्थिति वहां नहीं है। तो जब हम कहीं नहीं है तो फिर हम आरक्षण के अंदर आरक्षण लाने की क्या अवस्था है? इसका कोई औचित्य नहीं है भाई। आप क्रीमी लेयर की बात करते हैं, अभी देश के अंदर क्रीमी लेयर लागू करने या थोपने का कोई औचित्य नहीं है, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है।
क्या लगता है, आपने कहा कि आग सुलग रही है, तो क्या ये पूरे देश में भभक जाएगी क्या?
देखिए, पूरे देश के अंदर ये आग सुलग रही है। 2018 में भी आग सुलगी थी और सुलगने के कारण इसका परिणाम भी देखने के लिए मिला था। इसलिए किसी के अधिकारों को अगर चीरहरण होते हुए कोई देख नहीं सकता है। इसलिए मैंने कहा ये आग सुलझे सुलगे नहीं और इस अग्नि में देश का क्षति नहीं हो, इसलिए पुनः इस प्रकार का विचार से, इस प्रकार के निर्णय से बचना चाहिए और पुनर्विचार याचिका निश्चित रूप से दायर होगा। हम सब लोग उसमें हर हाल में इसका समर्थन करेंगे और इस पर सुप्रीम कोर्ट को भी अपना निर्णय बदलना होगा।
बिल्कुल। तो आप सुन रहे थे क्या कुछ कह रहे थे BJP विधायक lakhendrapaswan जी। इन्होंने तमाम सवालों का जवाब दिया, साथ ही साथ जो है Jitanram Manjhi को भी अच्छे से समझा दिए हैं। और चिराग पासवान ने जो बात कही है उस बात को लेकर के भी साफ तौर पे कह रहे हैं कि देखिए चिराग पासवान ने सही कहा है और पूरे देश में एक बार फिर से आग सुलग रही है, क्योंकि आरक्षण के अंदर आरक्षण ये सही नहीं है। पुनर्विचार याचिका फिर से दायर होगी और उस पर जो है सुप्रीम कोर्ट को जो है फिर से पुनर्विचार करना होगा। कमलेश कुमार, Live Bihar, पटना।